हाय गाइस, मेरा नाम आरिफ है और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel ThatGuyArif. Guys, channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही खास टॉपिक के ऊपर। उससे पहले मैं आपसे कुछ बात डिस्कस कर लेता हूँ। देखो गाइस, मेरे रूम के बाहर थोड़ा बहुत नॉइज़ हो रहा है, कुछ लोग गाने सुन रहे हैं, तो उसके वजह से थोड़ा बहुत आपको डिस्टर्बेंस हो सकता है ऑडियो में। अगर हो रहा है तो मैं उसके लिए आपसे पहले ही माफ़ी मांग ले रहा हूँ। देखो यार, कोई दिक्कत होगा तो प्लीज़ माफ़ कर लेना, आप लोग वीडियो में फोकस करो यार, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं, देखो यार, बहुत सारे बच्चों का ये डाउट था कि क्या वो उड़ीसा के जो जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज है वहाँ पर ही क्या वो अप्लाई कर सकते हैं अगर वो अदर स्टेट से है। फॉर एग्जांपल मानो आप रांची से, आप झारखंड से हो, आप राजस्थान से हो, या फिर आप कोई भी अदर स्टेट से हो अदर देन उड़ीसा, क्या आप उड़ीसा के Government Engg-College में एडमिशन ले सकते हो? इसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखना, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आए। देखो यार, सबसे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेजेस के बारे में बात करता हूँ। दो तरह के गवर्नमेंट कॉलेज आते हैं, जो एक तो जो एक गवर्नमेंट कॉलेज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज, एक गवर्नमेंट कॉलेज होता है जो होता है national government college, right. State government college में कौन से कॉलेज आता है? जो कॉलेज आपका स्टेट हैंडल करता है। फॉर एग्जांपल जितने भी उड़ीसा में गवर्नमेंट कॉलेज है, for example V S S U T हो गया आपका, आई जी I T Sarang हो गया आपका, जी सी क्योंझर हो गया, पी एम ई सी हो गया, और भी बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेज जो कि स्टेट गवर्नमेंट हैंडल करता है, ठीक है। और एक कॉलेज होता है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में होता है। For example I I T Kharagpur हो गए, आई I T Bhubaneswar हो गया, एन I T Rourkela हो गया, एन I T Kanpur हो गया। ये सब जितने भी आपके कॉलेज है इसको हैंडल कौन करता है? नेशनल। नेशनल का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट। अब हम बात कर लेते हैं गाइस, जो बच्चे उड़ीसा के बाहर से हैं उनके लिए हंड्रेड परसेंट ऑप्शन है, आप कोई भी स्टेट में जाकर पढ़ सकते हो, ठीक है। कैसे? अगर आप जेईई मेंस का एग्जाम देते हो और उसमें आपका बहुत अच्छा रैंक आता है और आप जोसा के काउंसलिंग के हिसाब से आपका सिलेक्शन होता है, तो आपको पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोई भी कॉलेज में आपका एडमिशन आप कर सकते हो। एनआईटी हो गया, आईआईटी हो गया, कहीं भी आपका एडमिशन हो सकता है। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं जो उड़ीसा के जितने भी स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज है, जिसका मैंने नाम पहले आपसे बता दिया, वो सब कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए एक स्पेशल काउंसलिंग होती है जिसको हम बोलते हैं ओ जे ई ई counselling, मतलब Odisha joint entrance examination counselling. इसका काउंसलिंग किस तरह से होता है? इसका काउंसलिंग इस तरह से होता है गाइस कि पहले आपको जेईई मेंस का एग्जाम देना रहता है। जेईई मेंस का एग्जाम में आपको जो रैंक आता है उसके हिसाब से एक ओजेई का काउंसलिंग, जैसा आपने जोसा का फॉर्म भरा उसी तरह से ओजेई का फॉर्म आपको भरना रहता है। वहां पर ही आपको अपने जितने भी सारे जेईई मेंस के मार्क्स है सारी चीजें आपने भर लिए। भरने के बाद वो काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। इसमें क्या होता है गाइस, कोटा सिस्टम होता है। कोटा सिस्टम क्या होता है? जितने भी बच्चे उड़ीसा के रेसिडेंट हैं, मतलब जो बच्चे उड़ीसा के पैदाइश है, उड़ीसा में उनका परमानेंट एड्रेस है, वो बच्चों का एडमिशन सबसे पहले होता है, ठीक है। और अदर स्टेट का भी कोटा गवर्नमेंट के तरफ से उसमें होता है। अदर स्टेट का कोटा किस तरह से गाइस, अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर एक कॉलेज में एक हज़ार सीट है, ठीक है, एक कॉलेज में टोटल सीट एक हज़ार है, उसमें से आप मान लो नाइन हंड्रेड सीट जो होंगी, नाइन हंड्रेड से भी ज़्यादा मान लो, क्योंकि नाइन हंड्रेड मैंने कम ही बता दिया, नाइन हंड्रेड फिफ्टी सीट्स जो होगी वो होगी उड़ीसा के बच्चों के लिए, और जो बचा 50 सीट जो है, जो कि गवर्नमेंट का पॉलिसी के हिसाब से वो सीट आपका बाहर के जितने भी अदर स्टेट के लिए है उनके लिए वो रिजर्व किया रहेगा। अब ये अदर स्टेट में आते कौन है? जनरली हम देखते हैं ये जो अदर स्टेट में आपके जो नॉर्थ ईस्ट के जो बच्चे होते हैं ये ज़्यादातर आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेघालय हो गया, मणिपुर हो गया, ये सब जो इलाके हैं ना आपके, जो थोड़े पिछड़े हुए इलाके हैं, यहाँ के बच्चों को ज़्यादातर कोटा सिस्टम मिलता है, जो कि उड़ीसा में आके पढ़ने का उन्हें फैसिलिटी और सुविधा मिलता है। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होगी। अगर आप जोसा के काउंसलिंग के हिसाब से आपको कोई भी कॉलेज मिलता है तो आप वहाँ आराम से पढ़ सकते हो, जो कि नेशनल कॉलेज है। लेकिन जो कॉलेज स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है तो गाइस उसमें पूरा हंड्रेड परसेंट राइट बनता है वो स्टेट के बच्चों के लिए। तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। अगर आप कोई और स्टेट से बिलोंग करते हो तो मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा कि आपका एडमिशन होने का चांसेस बहुत बहुत कम हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखो, आपका जो काउंसलिंग होगा आप जोसा के हिसाब से करो, और जो आपका स्टेट है वहाँ अगर आपका अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज है तो आप वहाँ पढ़ सकते हो। उड़ीसा की आशा थोड़ा आप कम कर दो, because यहाँ जो सीट है वो गवर्नमेंट कॉलेज उड़ीसा के बच्चों के लिए एप्लीकेबल है, यहाँ के बच्चे वो सीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आएगी। मैंने आपको जो बोला अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को एक बार फिर से देखो, कोई और डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Ojee का काउंसलिंग अभी तक स्टार्ट नहीं होगा, जब स्टार्ट होगा मैं उसके ऊपर वीडियो बना लूँगा, इसके ऊपर आप बार बार कमेंट मत करो, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस एक और फ्रेश और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, जय हिंद एंड वंदे मातरम।